नमस्कार दोस्तों, EduMedh में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा Israel Gaza conflict में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश और एक व्यक्ति की। ये वो व्यक्ति है जो शायद Gaza के नागरिकों को बचा सकता है। जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस इस वक्त Gaza में चल रहा है पिछले दस दिनों से, उसको बचाने का अगर कोई देश या व्यक्ति जिम्मा ले सकता है तो वो है egypt के राष्ट्रपति Abdel Fattah al sisi. तो ये व्यक्ति किस तरह से हेल्प कर सकते हैं और अभी उसको लेकर यूएस, egypt और Israel के बीच में क्या डेवलपमेंट्स चल रहे हैं, इन्हीं को हम जानेंगे आज इस वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि EduMedh ऐप प्ले स्टोर पर लाइव हो चुकी है। इस ऐप को डाउनलोड कीजिए और जो मेरा हिस्ट्री बैच है वो स्टार्ट होने वाला है। सभी स्टूडेंट्स को मेल जा रहा है, जिनको मेल नहीं पहुंचा है वो एक बार मुझे ईमेल कर दें, मुझसे संपर्क कर लें। मेरा कॉन्टैक्ट email आईडी नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप उस पर संपर्क कर सकते हैं, अपनी डिटेल्स भेज सकते हैं। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं egypt की। तो egypt की लोकेशन वगैरह आपको पता होगी। अब मैं अपने समझदार सब्सक्राइबर्स की इंटेलिजेंस को चोट नहीं पहुंचाऊंगा ये बताकर कि दोस्तों ये egypt है और ये Israel है, इतना आप लोगों को पता होगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, egypt की ज्योग्राफी में एक बहुत ही पिक्यूलियर चीज़ है और वो है Sinai Peninsula. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो Sinai Peninsula टेक्निकली एशिया में आता है और बाकी का पूरा Egypt, 94% of Egypt is in Africa but 6% of Egypt is in Asia. तो ये Sinai Peninsula एशिया और अफ्रीका के कॉन्टिनेंट्स को जोड़ने का काम करता है। हालांकि ये ज़्यादा पॉपुलेटेड नहीं है, यहाँ पर रेगिस्तानी इलाका ही है ज़्यादातर, इसीलिए ये थोड़ा डेंसली पॉपुलेटेड नहीं है, it is very less populated. तो इस एरिया में Sinai Peninsula में egypt के लिए एक बहुत ही क्रूशियल बॉर्डर है और वो है Israel का बॉर्डर। तो देखिए ये जो काफ़ी लंबा Israel का बॉर्डर है egypt का, इसमें एक छोटा सा हिस्सा Gaza के साथ भी लगता है और Gaza Strip के साथ लगने वाला ये बॉर्डर, हालांकि बारह तेरह किलोमीटर का बॉर्डर है, but it is very crucial क्योंकि यहाँ पर इतने से एरिया में 2.3 मिलियन लोग रहते हैं। बाय द वे अब आपको ये पूरा कॉन्फ्लिक्ट समझना है तो मैंने इस पर एक डेढ़ घंटे का वीडियो बना रखा है, उसे जरूर देख लीजिएगा। आई बटन में उसका आपको लिंक मिल जाएगा ऊपर स्क्रीन पर। तो यहाँ ढाई मिलियन, चलो तेईस लाख कह लो, तेईस लाख लोग जब यहाँ रहते हैं और Israel ने कह रखा है कि आप इस Gaza शहर से बाहर नहीं निकल सकते, Gaza Strip से बाहर नहीं निकल सकते, क्योंकि निकलने की केवल दो ही जगह है। एक इरेज क्रॉसिंग जिसको Israel मॉनिटर करता है या फिर Israel के कंट्रोल में है, और उसके अलावा दूसरी है rafah crossing. तो rafah crossing इसकी egypt के साथ है Gaza की, और ये इरेज क्रॉसिंग तो काफ़ी समय से बंद है, यहाँ पर बहुत रिस्ट्रिक्शन रहते हैं, लोग आते जाते हैं बट गिनती के पाँच दस लोगों को ये लोग आने जाने देते हैं। मोस्टली जो भी ह्यूमैनिटेरियन एड भी अगर पहुंचती थी या कुछ सामान भी पहुंचता था egypt के माध्यम से तो वो राफा के थ्रू ही जाता था। हालांकि आपको ये बात बता दूं कि egypt और Israel ने जब से 1979 में डिप्लोमेटिक रिलेशन स्थापित किए हैं, उसके बाद से egypt Israel दोनों एक ही तरह की पॉलिसी चलाते हैं। अगर Israel कहता है कि Gaza का ब्लॉकेड होगा तो egypt ने हमेशा उसका साथ दिया है, कभी उसके अगेंस्ट नहीं गया है, इक्का दुक्का इंस्टेंसेस छोड़ दीजिए, उसके अलावा मोस्टली हमेशा वो Israel का साथ ही देता है। तो पहली बात तो ज्योग्राफी समझ लीजिएगा कि Gaza Strip कंप्लीटली सराउंडेड है Israel से, सिवाय एक बारह किलोमीटर का स्ट्रेच जो यहां पर egypt के साथ है। अब जब से ये युद्ध शुरू हुआ है Israel और hamas के बीच में, तो उसके बाद से ये पूरा अंदाजा लगाया जा रहा है कि Israel अपनी ग्राउंड फोर्सेस यानी कि आर्मी को अटैक करने के लिए भेजेगा Gaza Strip में। हालांकि अभी तक आर्मी भेजी नहीं है जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं, लेकिन ऑलरेडी Israel ने पिछले शनिवार को ये अनाउंस कर दिया था कि नॉर्दर्न Gaza के लोग माइग्रेट कर जाएं या फिर ये इलाका खाली करके दक्षिणी Gaza की तरफ चले जाएं। तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर एक नदी बहती है, उसको कहते हैं वादी Gaza, तो ये एक छोटी सी नदी है, नाला ही बन चुका है, नदी तो क्या है, तो इस नदी के साउथ में इवैक्यूएट कर दिया जाए। तो यहाँ की जो 1.1 मिलियन यानी कि 11 लाख की जो आबादी है, उसे कहा गया है कि आप सभी दक्षिण में चले जाइए, जो खान यूनुस नाम का शहर है मोस्टली उस तरफ लोग गए हैं। और ऐसा अंदाजा लगाया जा रहा है ह्यूमैनिटेरियन एजेंसीज, यूएन वगैरह के द्वारा कि 11 लाख में से लगभग 6.5 लाख लोग माइग्रेट कर चुके हैं। इस आदेश का उन्होंने पालन किया है। हालांकि यहाँ पर भी जाने के लिए कोई खास उनके पास जगह है नहीं, ऑलरेडी ये बहुत ही क्राउडेड एरिया है। तो अभी नॉर्दर्न Gaza जो है, माना जा रहा है कि Israel का हमला सबसे पहले इसी पर होगा, ये बात तो बिल्कुल तय है, इसीलिए इन्होंने सिविलियंस को इवैक्यूएट करने के लिए कहा है। अब सिविलियंस इवैक्यूएट तो कर गए, लेकिन सभी नहीं करे हैं, बहुत सारी जगह हैं जहां पर अभी भी इवैक्यूएशन बाकी है। और प्रॉब्लम ये आ रही है कि अब जो दक्षिणी Gaza का हिस्सा है, यहां पर एक बहुत बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस आ गया है। जहां पहले यहां पर 1 मिलियन लोग रह रहे थे, अब यहां पर डबल हो गए हैं, 2 मिलियन मतलब 1.5 मिलियन के आसपास लोग हो गए हैं, डबल तो नहीं हुए हैं, 1.5 टाइम्स हो गए हैं। And there is a acute shortage of food, water, everything. खाने पीने की वस्तुओं की बहुत कमी है, डीजल पेट्रोल सब कुछ खत्म हो चुका है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, मोबाइल के सिग्नल्स वगैरह आप जा रहे हैं धीरे धीरे, तो ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ दक्षिण में आ रही है। तो इसीलिए लोग, काफ़ी सारे लोग जिनके पास साधन है, वो यहाँ rafah crossing पर आ गए हैं और कह रहे हैं कि हमें egypt में जाने दिया जाए। अब याद रखिए कि Gaza में एक्चुअली बहुत से लोग हैं जिन्होंने फॉरेन सिटीजनशिप ले रखी है। जैसे ऐसा माना जा रहा है कि लगभग 100 से 200 यूएस सिटीजन, हालांकि है वो Gaza मूल के ही हैं, Gaza ओरिजिन के ही हैं, पर उन लोगों ने पिछले 10-20 सालों में यूएस की सिटीजनशिप ले ली होगी, वो लोग भी Gaza में फंसे हुए हैं। ऐसे और भी कुछ नागरिक हैं, हालांकि ज़्यादातर देशों ने इसके बारे में कोई डिटेल नहीं बताई है, बस यूएस ने एक एस्टिमेट दिया था कि शायद हमारे 200 नागरिक हैं जिन्होंने गुहार करी है कि हमें egypt के थ्रू बाहर निकलने दिया जाए। तो ऐसे कई लोग आकर इस rafah crossing के बाहर अभी बैठे हैं और दूसरे भी कई लोग हैं जो Gaza के रेजिडेंट्स हैं, वो भी निकलना चाहते हैं, जो निकल सकते हैं वो लोग आकर यहाँ पर वेट कर रहे हैं। पर ये क्रॉसिंग पिछले 10 दिनों से बंद है, लगातार बंद है। और इसकी दूसरी तरफ यानी कि यहाँ पर egypt वाली साइड पर egypt ने कुछ कॉन्वॉयज को गेट तक आने दिया है पर क्रॉस नहीं करने दिया है। The convoys have been stopped in Egypt, तो कुछ यूएन ने उनको एड भेजी है, वो वहां पर अटकी हुई है। अब ऐसे में Egyptian president Abdel Fattah al Sisi का एक बयान काफी इंपॉर्टेंट है। 2 दिन पहले उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया अपने देश में कि हम नहीं चाहते कि palestine के लोग ये बॉर्डर क्रॉस करके पूरी तरह से egypt में आ जाएं। अब आपको लगेगा कि ये कैसे निर्दयी पड़ोसी हैं, ये खुद नहीं चाहते कि हमारे अरब भाई बंधु ये हमारे देश के अंदर आकर रहें। तो देखिए, बात अरब भाई बंधु की नहीं है यहाँ पर। Abdel Fattah al Sisi का यहाँ पर ये कहना है कि अगर palestine के लोग इस एरिया को खाली करके egypt में आ गए तो हम उनको रहने के लिए जगह तो दे देंगे, जगह हमारे पास है, Sinai peninsula ज़्यादा पॉपुलेटेड नहीं है, डेंसली पॉपुलेटेड, बट देन फिर यहाँ palestine में किसके लिए लड़ाई लड़ी जाएगी, palestine का स्ट्रगल खत्म हो जाएगा अगर Israel यहाँ पर अपना कब्जा जमा लेता है, जैसा Israel का 2005 तक यहाँ पर पूरा मिलिट्री कंट्रोल था, तो फिर आप palestine वापस मांग नहीं पाओगे। ये Abdel Fattah al-Sisi की रीजनिंग है और hamas की जो लीडरशिप है उनकी भी ये रीजनिंग है। हालांकि इसके अंदर पिस कौन रहा है? आम जनता, Gaza के जो आम नागरिक हैं वो इन पॉलिटिकल लीडरशिप्स के बीच में परेशान हो रहे हैं। हालांकि उससे इनको कोई फर्क नहीं पड़ता है, बट Abdel Fattah al Sisi ने बिल्कुल क्लियर कट कह दिया कि जैसे ही अगर वहां से आबादी हट गई, अगर लोग ही नहीं रहे, तो फिर भाई साहब किस बात का देश मांग रहे हो आप, फिर कौन सा palestine, कौन सा Gaza, फिर तो Gaza कुछ नहीं है, एक कंकाल सा शहर है जिसके अंदर गिरी हुई बिल्डिंग्स हैं, दैट्स ऑल। तो इसीलिए egypt अलाउ नहीं करेगा कि इन पैलेस्टीनियन लोगों को हम अपने देश में आने दें। हाँ, इन्हें राहत पहुंचानी है तो उसके लिए हम जरूर काम करेंगे, लेकिन उनके इस स्टेटमेंट से शायद Gaza के लोग भी नाराज होंगे मोस्ट प्रोबेबली। और एक दूसरा रीजन ये भी माना जा रहा है कि egypt ऑलरेडी बहुत सारे रेफ्यूजीज को हैंडल कर रहा है। देखिए, egypt की आबादी लगभग 10 या 11 करोड़ के बीच में है, फिगर्स थोड़े से वो हैं, उनका एग्जैक्ट नहीं आ पाता सेंसस, क्योंकि बहुत सारे इलीगल लोग भी egypt के अंदर रहते हैं। तो egypt में 10-11 करोड़ की आबादी में से ऑलमोस्ट 90 लाख रेफ्यूजी रह रहे हैं। हालांकि इनमें से रजिस्टर्ड सिर्फ एक लाख दस लाख के आसपास हैं, लेकिन माना जा रहा है कि ऑलमोस्ट 9 मिलियन रेफ्यूजीज egypt के अंदर रह रहे हैं और कई तो बहुत सारे जनरेशन से रह रहे हैं। जैसे कि ये 1948 में palestine के कई लोग आए थे, वो भी यहाँ पर अभी भी रह रहे हैं। सीरियन सिविल वॉर से 10 साल से जो चल रहा है उसके कई सारे लोग यहाँ पर रह रहे हैं, लगभग 2 लाख के आसपास। तो बहुत सारे रेफ्यूजी हैं। अब देखो ये 9 मिलियन का आंकड़ा हो सकता है थोड़ा सा ओवर एस्टिमेट किया गया हो, क्योंकि जो एजेंसीज हैं जैसे कि यूएन वगैरह की जो एजेंसीज हैं वो कहती हैं कि भैया हमारे पास तो रजिस्टर्ड 6 लाख, अ, यहाँ पर शरणार्थी हैं, तो 6 से 8 लाख के बीच में या 9 लाख के बीच में उनके पास रजिस्टर्ड आंकड़ा है। हालांकि ये देखो नंबर चेंज होता रहता है, क्योंकि अभी पिछले कुछ महीनों में सूडान में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रही है उसके कारण बहुत सारा इमिग्रेशन हुआ है egypt के बॉर्डर में। अब egypt के साथ प्रॉब्लम यह है कि उसके आस पड़ोस में बहुत सारी जगहों पर सिविल वॉर चल रहे हैं। लिबिया में सिविल वॉर चला, सूडान में प्रॉब्लम चल रही है, इधर यहाँ दक्षिण में इथियोपिया में लड़ाई चल रही थी, सोमालिया में चल रही थी, और egypt की इकोनॉमी इन सब में थोड़ी सी बेहतर है, तो ये सब यहाँ पर आ जाते हैं। ये चैड, निजर जैसे जो सब सहारन देश हैं, सहारा के जो देश हैं, इनकी इकोनॉमी वैसे ही खराब है, तो यहाँ से भी शरणार्थी आ जाते हैं, यहाँ से इकोनॉमिक शरणार्थी आ जाते हैं, और ये जो पड़ोस वाली लड़ाई वाले देश हैं यहाँ से पॉलिटिकल रेफ्यूजीज आ जाते हैं। तो Egypt is facing a refugee crisis in itself. Syria से भी बहुत लोग यहाँ पर आए थे, इराक से भी बहुत सारे लोग यहाँ पर आए हैं पिछले 10-15 सालों में। तो इसीलिए egypt ये कह रहा है कि अब हम और शरणार्थियों को हैंडल नहीं कर सकते, हमने ऑलरेडी 1948 के बाद से बहुत सारे पैलेस्टीनियन शरणार्थियों को जगह दी थी। तो कुल मिलाकर rafah crossing जनता के लिए तो बंद है, palestine के लोग भागकर egypt में तो नहीं जा रहे, ये उनको जाने का और कोई रास्ता नहीं मिल रहा है। अब मान लो कि egypt अपनी पॉलिसी बदल दे तो yes it can do it, theoretically possible है। अगर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस और ज़्यादा बढ़ जाता है तो अल्टीमेटली egypt पर दबाव बनाएंगे दूसरे अरब कंट्रीज और उसको ये क्रॉसिंग खोलनी पड़ेगी एंड प्रोबेबली 5-7 लाख लोगों को अपने देश में शरण देनी पड़ेगी। हो सकता है और किसी देश में चले जाएं, लेकिन प्राइमरीली तो देखो पड़ोसी देश में ही लोग जाने वाले हैं, तो egypt को इन शरणार्थियों को अपने यहाँ पर जगह देनी पड़ सकती है। तो अगर सिविलियन क्राइसिस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो ये एकमात्र देश है जो Gaza के नागरिकों को बचा सकता है। I think आप समझ गए होंगे, क्योंकि देखिए और किसी के साथ इनका बॉर्डर शेयर नहीं होता है और समुद्र के रास्ते से ये कहीं नहीं जा सकते because there is a complete blockade by Israel along the sea. अब डब्ल्यू एच ओ लगातार कह रहा है कि कम से कम egypt के माध्यम से दवाइयां तो जाने दो अंदर, इवैक्यूएट करो कुछ सिविलियंस जिनकी हालत बहुत खराब है, कोई हॉस्पिटल में एडमिट है, किसी को क्रिटिकल केयर की आवश्यकता है, ऐसे लोगों को तो बाहर आने दो। लेकिन अभी तक उसके बारे में कोई सहमति नहीं बन पाई है, क्योंकि Israel ने मना कर रखा है egypt को कि आप rafah crossing को ओपन नहीं करेंगे। इनफैक्ट Israel ने कुछ बमबारी भी करी थी शुरुआती दिनों में rafah crossing पे, उसके बाद से egypt ने कहा कि देखो यहाँ बमबारी हो रही है, तब तक हम तो गेट नहीं खोलने वाले हैं, it will stay closed. अब एक बात याद रखना, इस एरिया पे यानी कि Gaza Strip पे 1967 तक egypt का ही शासन हुआ करता था। In the 1948 Israel Arab war, उस लड़ाई के अंदर Gaza Strip पर किसका कब्जा हो गया था? Egypt का। और 67 की लड़ाई तक Egypt का ही कब्जा रहा था। तो Egypt का Gaza के साथ क्लोज रिलेशन है, they have controlled this territory before, लेकिन 67 के बाद से कोई टेरिटरी कंट्रोल नहीं कर रहे हैं। इनफैक्ट जॉर्डन ने भी वेस्ट बैंक जिसको वो कंट्रोल किया करता था 67 की लड़ाई तक, उस पर अपना सारा जो अधिकार है वो छोड़ दिया और इन लोगों ने सारा palestine के स्ट्रगल का काम पैलेस्टीनियन लोगों के ऊपर डाल रखा है। और उसी के अंदर ये जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं फतह, hamas, ये उभर कर आते हैं नाइनटीन एटीज़ के अंदर हम देखते हैं। हालांकि पीएलओ पहले भी एग्जिस्ट करता था but it was not very popular और it was not very big, उसके बाद से ये थोड़ा सा बढ़ गया है। अब जहां तक बात है इस क्रॉसिंग को खुलवाने के लिए यूएस की मदद की, तो देखिए जो बाइडन जो कि कल Israel में थे, उन्होंने ये बात कही कि हम ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर सेटअप करेंगे। मैंने Israel से बात करी है कि Gaza से नागरिक Egypt की तरफ जा सकें, तो इसके लिए हम बात जरूर करेंगे। लेकिन देखिए यूएस करता कुछ और है, कहता कुछ और है। तो एक तरफ कह तो ही रहे हैं दुनिया को कि ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर बनाएंगे, लेकिन जब यूएन में इसको लेकर कल वोटिंग हुई तो एकमात्र वोट जो अगेंस्ट गया, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर एक वोट हुआ था कि कुछ समय के लिए बमबारी रोकी जाए ताकि ह्यूमैनिटेरियन मदद Gaza तक पहुंचाई जा सके। इस प्रस्ताव के खिलाफ केवल एक देश ने वोट किया और वो था यूएसए। और आपको पता है कि यूएस के पास वीटो पावर है, तो इसीलिए उसने अपना वीटो यूज किया और ये प्रस्ताव खारिज हो गया, वरना बाकी सभी देशों ने या तो इसके फेवर में या फिर एब्सटेन किया था। तो कहने का मतलब यह है कि बाइडन कह तो रहे हैं कि मैं मदद पहुंचा दूंगा, मैंने Egypt के राष्ट्रपति से भी बात करी है कि 20 ट्रक्स अंदर चले जाएंगे rafah crossing से, ये सारी बातें वो कह रहे हैं, लेकिन यूएन के अंदर जो वोटिंग हो रही है वो कुछ और हो रही है। अब जब तक Israel यहाँ बमबारी करता रहेगा राफा गेट के आसपास या उस एरिया के अंदर, तब तक एड का अंदर पहुंचना बहुत ही मुश्किल है। तो देखते हैं आने वाले दिनों में हालात क्या रहेंगे। Israel Palestine conflict पे और भी कुछ अपडेट्स होंगी वो मैं आपके लिए लेकर आऊंगा। अगर आप चाहें तो मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, सभी पर महिपाल राठौड़ मेरा हैंडल है। Thank you so much for watching this, have a great day.